अस्सलाम वालेकुम क्लास सिक्स। आज हमारा मंडे फोर्टीन दिसंबर का लेक्चर है मैथ्स का। आ, हमने लास्ट टाइम 8.1 की थी आज हम करेंगे 8.2 ठीक है? हमने यूनिट 8 स्टार्ट किया था इंट्रोडक्शन टू अलजबरा 8.1 हमने कंप्लीट कर ली थी आज हमने करनी है 8.2 8.2 में क्वेश्चन नंबर वन देखें write each of the following word expressions into algebraic expressions. हमने ये जो वर्ड एक्सप्रेशंस दिए हुए हैं इनको किस फॉर्म में लिखना है? अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस में, ठीक है? ये नोटबुक पर देखें। Write each of the following word expressions into algebraic expressions. मैंने ये यहाँ पे क्वेश्चंस लिखे हैं, किस तरह आपने इनको अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस में लिखना है, इधर देखें। एक्स प्लस वाई है, आपने लिखना है एक्स प्लस की जगह आपने प्लस का साइन यूज़ करना है और वाई आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है? ए माइनस बी, ए लिखना है आपने, माइनस की जगह माइनस लगाना है और बी आ जाएगा, ए माइनस बी। एम है, एम लिखना है यहाँ पे, मल्टीप्लाइड बाय एन, तो एम मल्टीप्लाई एन इस तरह भी लिख सकते हैं और एम एन भी लिख सकते हैं, इसका मतलब भी मल्टीप्लाई ही होता है, ठीक है? एम एन, या ये लिख लें या ये लिख लें, और या ये लिख लें एम मल्टीप्लाई बाय एन या एम एन लिख लें, इसका मतलब भी मल्टीप्लाई ही होता है। पी डिवाइडेड बाय क्यू, इसको भी हम इस तरह लिख सकते हैं, पी डिवाइडेड बाय क्यू या पी बाय क्यू भी लिख सकते हैं, ठीक है। The sum of three x and two y, the sum of three x and two y, three x और हमने टू वाई को क्या करना है, प्लस करना है, three x plus two y, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखें six, the difference of five a and four b, four b is less than five a, तो पहले हमने क्या लिखना है, फाइव ए, डिफरेंस का मतलब होता है माइनस करना, फोर बी, जहाँ पे डिफरेंस आएगा वहाँ पे हमने क्या करना है, माइनस करना है, ठीक है। इधर देखिए question number seven, the product of x and y, product का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई करना, ठीक है। Product of x and y, x multiply by y इस तरह भी लिख सकते हैं और एक्स वाई भी लिख सकते हैं, दोनों में से कोई एक लिखना है आपने, मैंने आपको दोनों बता दिए। The sum of P and Q divided by R, पहली स्टेटमेंट क्या है, sum of P and Q, sum of P and Q मतलब P plus Q divided by R by R, ठीक है। Half of L multiplied by the difference of N and M, half of L का क्या मतलब है, वन बाई टू एल, ठीक है, one by two L Multiplied by the difference of N and M, difference of N and M, N and M, ठीक है। One, half, half of L, one by two L और ब्रैकेट में लिख देना है एन माइनस एम, इसका मतलब मल्टीप्लाई ही होता है, ठीक है। अगर ब्रैकेट आपने नहीं लगानी तो यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन आएगा, अगर मल्टीप्लाई का साइन नहीं लगाया तो इसको आपने ब्रैकेट में लिखना है, ठीक है। इट्स मीन ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं आपस में। क्वेश्चन नंबर टू देखिए अब बुक में से, अपने नोट्स में से, पेज नंबर टू पर है, write the coefficient, base and exponent each of the following. इसमें जो हमें क्वेश्चन दिए हुए हैं टोटल सिक्स हैं, इसमें से हमने क्या बताना है, कॉफिशिएंट बताना है, बेस बताना है और एक्सपोनेंट को बताना है कि क्या होते हैं वो, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन मैंने लिखा है फाइव एक्स, इसमें से कॉफिशिएंट क्या है, बेस क्या है और एक्सपोनेंट क्या है, ठीक है। जो फर्स्ट पे नंबर लिखा होगा फाइव, ये क्या है कॉफिशिएंट, बेस क्या है जो साथ उसका, उसके लिखी हुई, लिखा हुआ वेरिएबल एक्स, ठीक है। एक्सपोनेंट जो उसके ऊपर पावर होगी वन, एक्स के ऊपर कोई पावर है नहीं, इट्स मीन वन है तो वन ही इस, इसका एक्सपोनेंट आएगा। क्वेश्चन नंबर देखें टू, सेकंड पार्ट देखें, सिक्सटीन पी स्क्वायर, कॉफिशिएंट इसमें क्या हो गया सिक्सटीन, बेस क्या है पी है और एक्सपोनेंट क्या है टू, ठीक है। ये टू पार्ट्स मैंने आपको बताए हैं, बाकी थ्री फोर फाइव सिक्स आपने खुद करना है। आगे क्वेश्चन नंबर देखें, क्वेश्चन नंबर थ्री देखें अपने नोट्स में, write the following in the exponential form. Exponential form में मतलब पावर वाली फॉर्म में लिखना है। ये क्वेश्चन लिखे मैंने यहाँ पे नोट किए हैं। A dot A dot A, dot का मतलब होता है मल्टीप्लाई, आपस में ए जो है वो मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो ठीक है। पहले लिखना है आपने ए, कितने टाइम्स लिखे हुए हैं वन टू थ्री, तो इसकी पावर क्या आ जाएगी ए, इसको हमने एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिख दी है। X dot x x square, ठीक है। इधर देखें X Y dot X Y, अब इनके दरमियान में प्लस का साइन ही है, ये एक ही है X Y dot X Y, तो पहले हमने किस तरह लिखना है एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ठीक है। इधर भी M dot M dot M dot M M, power इसकी क्या होगी एम फोर सॉरी, ठीक है। P Q dot P Q dot P Q, P की पावर भी थ्री आएगी और क्यू की पावर भी थ्री आएगी। A B C dot A B C, ठीक है, A square B square C square, ठीक है। आज हमने six class question number A exercise 8.2 start की थी और हमने क्वेश्चन नंबर वन किया इसका, क्वेश्चन नंबर टू किया और क्वेश्चन नंबर थ्री किया, ठीक है। ये आपने अपनी नोटबुक पे सारे क्वेश्चंस कंप्लीट करने हैं। अल्लाह हाफिज़।